नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 24 जुलाई और रेट एग्जाम हो चुका है फ़र्स्ट शिफ्ट का, जिसमें आज आपको यहां पर 30 प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि बच्चों को द्वारा दिया गया है। मैं फिर आपसे कहना चाहता हूं, पहले जो वीडियो बनाया था तेईस जुलाई को उसमें भी कहा था, इसमें भी मैं फिर कहता हूं कि ये जो प्रश्न हमें मिलते हैं ये बच्चों के द्वारा बताए जाते हैं। यदि बच्चे यदि कोई से प्रश्न गलत भी बताते हैं तो हमें ये नहीं पता होता है कि ये प्रश्न एग्जाम में पूछा है या फिर नहीं पूछा है। जो प्रश्न दिए जाते हैं उन्हीं को आपको बताया जाता है। तो आप यहाँ पर कमेंट्स के माध्यम से नहीं कहिएगा। बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए कल के सर ये प्रश्न नहीं पूछा गया था, आप गलत बता रहे हैं। कुछ बच्चों ने अपशब्दों का भी प्रयोग किया। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि ये जो प्रश्न है ये बच्चों के द्वारा बताए गए हैं, हमारे द्वारा यहाँ पर एक भी प्रश्न इंक्लूड नहीं किया गया है। यदि आप आज यदि आज आपका पेपर था फ़र्स्ट शिफ्ट में तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं कि सर ये ये प्रश्न भी आज पूछे गए थे जो यहाँ पर इस वीडियो में नहीं बताए हैं, उन प्रश्नों को आपको बताना है। तो मैं सभी से आग्रह करूँगा कि एक बार कमेंट्स को चेक कर लीजिएगा और अब शब्दों का प्रयोग बिल्कुल भी मत करिएगा। तो यहाँ पर आपको तीस प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि आज पूछे गए हैं। कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है। तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए आज का जो प्रश्न पूछा गया था वो पहला प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय विधिक दिवस कब मनाया जाता है। राष्ट्रीय विधिक दिवस के बारे में पूछा गया था, इसे कब मनाया जाता है, तो इसे 9 नवंबर को मनाया जाता है। हातला गांव का संबंध किस एकीकरण रियासत से है, यह प्रश्न भी आज पूछा गया था। तो सिरोही, सिरोही रियासत से हातला गांव का संबंध होता है। तो यहाँ पर देखिए तीसरा प्रश्न पूछा गया था, बारह, बारह जिले का गठन कब हुआ था। बारह जिले का गठन हुआ था 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में बारह जिले का गठन हुआ था। रामायण में कौन सी संधि, यहाँ पर देखिए जल्दी जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आपका समय खराब ना हो, आपको प्रश्न मिल जाए और आपका समय भी ज़्यादा ना लगे। तो रामायण में कौन सी संधि आज पूछा गया था, तो रामायण में कौन सी संधि होगी, दीर्घ स्वर संधि होगी। पुष्कर में वराह मंदिर का जो निर्माण है ये किसके द्वारा करवाया गया था, तो पुष्कर में जो वराह मंदिर है इसका निर्माण अर्णोराज के द्वारा कराया गया था। प्रतिकूल, प्रतिकूल का विलोम शब्द पूछा गया था कि प्रतिकूल में कौन सा विलोम शब्द है, तो प्रतिकूल का जो विलोम शब्द होगा वो अनुकूल होगा। सोलर पार्क कहाँ स्थित है, यहाँ पर देखिए सोलर पार्क के बारे में पूछा गया था और वहां पर आपका उत्तर होगा जोधपुर में। जोधपुर में सोलर पार्क स्थित है। ध्वजारोहण में कौन सी संधि है, ये प्रश्न पूछा गया था। ध्वजारोहण में कौन सी संधि होगी, दीर्घ स्वर संधि होगी। गुलाबगिरी, गुलाबगिरी किसकी रचना है, तो ये ज्योतिबा फुले की रचना है। ये कब लिखी गई थी, 1873 में लिखी गई थी गुलाबगिरी रचना।
अजमेर दरगाह पर जाने वाला पहला सुल्तान कौन था, ये प्रश्न आज पूछा गया था, तो वो मोहम्मद बिन तुगलक है, तुगलक है, जो कि अजमेर दरगाह पर जाने वाला पहला सुल्तान था। शील गुण, शील गुण का सिद्धांत आज पूछा गया था। वैसे बच्चों के द्वारा बताया गया कि सर 4 से 5 सिद्धांत पूछे गए थे, तो उनको 1 से 2 सिद्धांत ही याद रहे। तो शील गुण का सिद्धांत आज पूछा गया था, तो किसके द्वारा दिया गया, ये ऑलपोर्ट के द्वारा दिया गया सिद्धांत है। आवश्यक में क्या लगाया जाए जिससे कि वहाँ विलोम शब्द बन जाए, तो इसमें अन लगाएंगे तो ये अनावश्यक हो जाएगा, तो यहाँ पर अन आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। वालर नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? यहाँ पर देखिए वालर नृत्य जो है ये महिलाओं के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? महिलाओं के द्वारा किया जाता है। धात्विक खनिज कौन सा है? देखिए धात्विक खनिज कौन सा है, उसमें विकल्प भी दिए थे और विकल्प में तांबा था, तो तांबा एक धात्विक खनिज होता है। रास के अनुसार शैशवावस्था की जो आयु होती, जो अवधि होती है, वो कितने से कितने वर्ष तक की होती है, तो रास के अनुसार पूछा था, तो इनकी जो अवधि होती है बच्चों की वो 1 से 3 वर्ष तक की होती है शैशवावस्था की आयु या फिर अवधि। माही नदी की कौन सी नदी सहायक नहीं, यहाँ पर देखिए नेगेटिव प्रश्न पूछा गया था, अब 4 विकल्प कौन से थे इसके बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन माही नदी की जो सहायक नदी है उनके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। जो मुख्य सहायक नदी है वो इरू है, नोरी है, चेप है, सोम है, जाखम है, मोरन है, अनस है, पनम है और भादर है। ये सभी माही नदी की मुख्य सहायक नदी है। अब इसमें से जो एक नहीं थी वही आपका सही आंसर होगा। अगुलस जलधारा का जो संबंध है वो किससे है, तो ये हिंद महासागर से अगुलस जलधारा का संबंध। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक है, यहाँ पर देखिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक के बारे में पूछा गया था, तो ये अलेक्जेंडर कनिंघम थे। महावीर स्वामी, देखिए यहाँ पर वंश के बारे में पूछा गया था कि महावीर स्वामी का, अ, महावीर स्वामी किस वंश के थे, तो ये इक्ष्वाकु, याद रखिएगा जो महावीर स्वामी है ये इक्ष्वाकु वंश के थे। मनोविश्लेषण सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया, यहाँ पर देखिए मनोविश्लेषण सिद्धांत पूछा गया था किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, तो ये सिगमंड फ्रायड के द्वारा प्रतिपादित किया गया। हाल ही में हमने बहुत सारे वीडियो में इसके बारे में जिक्र किया था, आपको बताया था। नैतिक विकास का सिद्धांत इसके बारे में भी आपको बताया था। नैतिक विकास का सिद्धांत ये किसके द्वारा दिया गया था, तो ये लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा दिया गया था। राष्ट्रीय गीत में कौन सा समास है, देखिए राष्ट्रीय गीत में समास पूछा गया था, कौन सा समास है हिंदी में, तो इसमें तत्पुरुष समास होगा। महता में, महता में कौन सी विभक्ति है, तो महता में तृतीय विभक्ति है और कौन सा वचन है, एक वचन है। अत्रेव, अत्रेव में कौन सी संधि होगी, तो अत्रेव में वृद्धि संधि होगी, अत्रेव में वृद्धि संधि होगी। शरीर का सबसे कठोरतम भाग पूछा गया था कि शरीर का सबसे कठोरतम भाग कौन सा होता है, तो ये इनेमल होता है। आदिवासियों का कुंभ किसे कहते हैं, ये आज पूछा गया था, आदिवासियों का कुंभ किसे कहते हैं, तो ये बेणेश्वर मेला को कहते हैं, जो कि राजस्थान के डूंगरपुर जिले में लगता है।
अगला प्रश्न पूछा गया था, मनुष्य में कौन सी संज्ञा है? तो मनुष्य में कौन सी संज्ञा होगी? जातिवाचक संज्ञा होगी। भारत में सबसे ज़्यादा वन कौन से होते हैं? ये आज के एग्जाम में पूछा गया था कि भारत में सबसे ज़्यादा वन कौन से पाए जाते हैं, तो ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। पालर पानी, पालर पानी किसे कहते हैं? तो जो पालर पानी होता है दोस्तों, ये बरसात का सीधे रूप में मिलने वाला जल होता है या फिर पानी होता है। तो ये 30 प्रश्न आज हमें मिले थे जो कि आज के पेपर में पूछे गए थे। तो यदि कोई से प्रश्न ऐसे हो जो नहीं पूछे हो तो आप उनके क्रम लिख सकते हैं कि सर ये प्रश्न नहीं पूछे गए थे। आप इसको साधारण तरीके से भी कह सकते हैं। तो यदि नहीं पूछे गए कोई से प्रश्न ऐसे हो जो बच्चों द्वारा बताए गए लेकिन वो नहीं पूछे तो उनके बारे में बता सकते हैं। आज आपका पेपर है तो आपको कौन कौन से प्रश्न याद रहे उनके बारे में बता सकते हैं। तो सबको मैं आग्रह करूँगा कि आप एक बार कमेंट्स को चेक कर लीजिएगा ताकि आपको पता चल सके जो प्रश्न मैं यहाँ नहीं बता पा रहा हूँ, जो बच्चे को इसे हो ऐसे जो प्रश्न को लिख दें कि सर ये, ये प्रश्न भी आज पूछे गए थे, तो आप वहाँ पर भी एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।